नमस्कार, Tpv News में आपका स्वागत है। मैं हूं आपके साथ अखिल जांगिड़। चलिए रुक करते हैं खबरों की ओर। टोंक जिले के देवली में पुलिस पर हमला करने का मामला सामने आया है। बता दें कि बदमाशों के किए गए हमले में थाना प्रभारी सहित अन्य पुलिसकर्मी घायल हो गए। जानकारी के अनुसार सावर थाना पुलिस राजकार्य में बाधा पहुंचाने और जाति सूचक शब्दों से अपमानित करने के मामले में वांछित चल रहे आरोपियों की धरपकड़ के लिए ग्राम रामथला आई थी। इसी दौरान बदमाशों ने पुलिस पर हमला किया। इस घटना के बाद पुलिस के उच्च अधिकारी भी मौके पर पहुंचे। फिलहाल पुलिस मौके से फरार आरोपियों की तलाश में जुट गई है। खबर हनुमानगढ़ से है, जहां भादरा कस्बे में मनोरम और दृश्यनीय स्थल के रूप में विकसित भगवान शिव वाटिका का लोकार्पण उड़ीसा के राज्यपाल प्रोफेसर गणेशी लाल और शहर के नागरिक करेंगे। इसे पूजा अर्चना और वैदिक मंत्रोच्चारण के साथ वाटिका का लोकार्पण किया जाएगा। वहीं समारोह में विधायक बलवान पूनिया सहित शिव वाटिका निर्माण समिति के पदाधिकारी और सदस्य पूजा अर्चना में शामिल होंगे। आपको बता दें कि शिव वाटिका के मुख्य द्वार का निर्माण कार्य श्री श्याम शिक्षण संस्थान के संस्थापक पंडित धनराज शर्मा की स्मृति में श्याम शिक्षण संस्थान की ओर से करवाया गया है।
पहले बाईपास पर जैसे वो पहुंचेंगे, भादरा की जनता उनका स्वागत करेगी। उसके बाद बाइक और गाड़ियों के रैली से उनको शिव वाटिका सावाडा वाले रास्ते से लेके जाएंगे। वहाँ पे वो शिव जी की जो महान प्रतिमा बनाई है उसको वो लोकार्पण करेंगे, जनता को सौंपेंगे। जनता की आकांक्षा के अनुरूप जो तैयारियां की गई है उनके अनुसार उनका स्वागत किया जाएगा।
शिव वाटिका में किस प्रकार निर्माण हुआ है?
शिव वाटिका के अंदर मुख्य रूप से हमने चारों तरफ सुबह शाम घूमने के लिए ट्रैक बनवाए हैं। आकर्षक।
साकड़ा में पूर्व विधायक शैतान सिंह राठौड़ ने साकड़ा मंडल अध्यक्ष का दुपट्टा और माला पहनाकर अभिनंदन किया। जानकारी के अनुसार जैसलमेर जिले के पोकरण विधानसभा क्षेत्र के साकड़ा मंडल से मंडल अध्यक्ष हनुमान सिंह खेतासर को निर्विरोध बनाया गया है। वहीं ग्रामीणों ने पानी को लेकर पूर्व विधायक को बताया कि कई जगह पर पोकरण फलसूंड लिफ्ट कैनाल से सप्लाई होने वाला पानी पूर्ण रूप से नहीं पहुंचता है, जिसके कारण वर्तमान में परेशानी का सामना करना पड़ रहा है। वहीं ग्रामीणों ने बताया कि उन्हें छह सौ रुपए टैंकर देकर पानी डलवाना पड़ रहा है। श्रीगंगानगर में राष्ट्रीय सुरक्षा के साथ साथ नागरिकों की हर संभव मदद करना सेना का मुख्य उद्देश्य है। यह बात नगरपालिका उद्यान में नागरिक और सेना के अधिकारियों की एक संयुक्त समन्वय बैठक में डोगरा रेजिमेंट के मेजर अभिषेक गिल ने कही। साथ ही कहा कि आगामी आने वाले समय में सेना नशे पर अंकुश लगाने के लिए विशेष अभियान चलाएगी। इस समन्वय बैठक में पालिका अध्यक्ष चमकौर सिंह सहित कई लोग मौजूद रहे। दौसा जिले के बांदीकुई में स्थापना दिवस समारोह आयोजित किया गया। इस जिला स्थापना दिवस पर लोक कलाकारों ने रंगारंग सांस्कृतिक कार्यक्रमों की प्रस्तुतियां दी। इस अवसर पर जिला कलेक्टर ने कहा कि कम समय में बांदीकुई उपखंड पर बेहतरीन कार्यक्रम आयोजित किया है, उसके लिए स्थानीय अधिकारी बधाई के पात्र हैं। इस मौके पर नगरपालिका अध्यक्ष इंदिरा बैरवा सहित उपखंड क्षेत्र के गणमान्य लोग मौजूद रहे।
ब्यावर में बरकतों और मगफिरत से भरे माह रमजान के पहले जुम्मे की नमाज अदा की गई, जहां हजारों मुस्लिम धर्मावलंबियों ने अपने अपने क्षेत्र की जामा मस्जिदों में पहुंचकर जुम्मे की नमाज अदा की और रब की बारगाह में हाथ फैलाकर अमन चैन और खुशहाली की दुआएं मांगी। इस दौरान सैकड़ों की संख्या में मुस्लिम बंधु मस्जिदों में एकत्रित हुए, जिसके कारण शहर में अच्छी खासी भीड़ देखने को मिली। साकड़ा गांव में एक दुर्लभ पक्षी मिला है। वहीं जानकारी के अनुसार सहायक वनपाल गोवर्धन सिंह ने बताया कि रात्रि को ग्रामीणों ने सूचना दी कि कोई पक्षी यहां पर घायल पड़ा है, जिसके बाद रतन ग्रामीणों के पास गए और वहां से इस पक्षी को लेकर सुरक्षित जगह ले गए। वहीं अभी तक पक्षी के बारे में पता नहीं चल पाया है। वहीं यह पक्षी गोल्डन ईगल बताया जा रहा है। इस दौरान पक्षी को पोकरण कार्यालय में ले जाकर अधिकारियों को सौंपा गया है। Rajasthan के करौली जिले में नववर्ष प्रतिपदा पर निकाले जा रहे बाइक जुलूस पर हुए हमले और पथराव की घटना के बाद प्रशासन ने रामनवमी, हनुमान जयंती सहित कई त्योहारों को दृष्टिगत रखते हुए जिले भर में धारा 144 आगामी आदेश तक लगा दी है। जिले में कानून व्यवस्था बनाए रखने के लिए जिला कलेक्टर राकेश कुमार जायसवाल और एसपी नारायण टोगस ने भारी पुलिस बल के साथ देर शाम को फ्लैग मार्च निकाला। वहीं जिले में कोई भी व्यक्ति बिना सक्षम अधिकारी की अनुमति के सार्वजनिक स्थल पर सभा, रैली, जुलूस का आयोजन नहीं करेगा। इस दौरान आयोजनकर्ताओं ने रूट चार्ट लेकर उनका निरीक्षण कर निर्धारण किया। जुलूस और शोभा यात्रा की सीसीटीवी कैमरों के द्वारा निगरानी रखी जाएगी और साथ ही सभी कार्यक्रमों की वीडियोग्राफी और फोटोग्राफी भी कराई जाएगी।
किया जाएगा। छतों पे, रूफ टॉप पे हमारे आदमी डिप्लॉय रहेंगे और इसके अलावा प्लेन क्लॉथ्स में डिप्लॉयमेंट किया जाएगा ताकि देखें कि कोई शरारती तत्व इसका वो नहीं कर रहा है और जो बैंडबाजी वगैरह है उन पर भी निगाह रखी जाएगी क्योंकि कहीं कोई शरारती तत्व उसमें घुस कर कोई अन्य स्थितियाँ पैदा ना करें। हमने मुस्लिम समाज के लोगों से आग्रह किया है कि पर्याप्त मात्रा में वॉलंटियर्स दें। इसके अलावा आयोजकगण को भी कहा है कि वॉलंटियर्स दें, क्योंकि वॉलंटियर्स के माध्यम से नियंत्रण रखना हमारा थोड़ा आसान रहेगा। और Social media पर विशेष रूप से हम नियंत्रण कर रहे हैं। एक केस हमने बाड़ी में दर्ज हुआ है, एक धौलपुर में दर्ज हुआ है, करीब ग्यारह लोगों को पाबंद किया गया है, एक गिरफ्तारी हुई है। तो इन सभी उपायों के माध्यम से हम उम्मीद करते हैं कि त्यौहार पर शांति व्यवस्था बनाए रखने में हम लोग सफल रहेंगे।
अजमेर में राज्य सरकार द्वारा जारी गाइडलाइन की पालना करवाए जाने को लेकर सीएलजी सदस्यों की बैठक आयोजित की गई। वहीं गाइडलाइन के अनुसार धार्मिक कार्यक्रम आयोजन करने की अपील की। इस दौरान थाना अधिकारी दिनेश कुमार चौधरी ने सभी से कानून व्यवस्था बनाए रखने और राज्य सरकार द्वारा गाइडलाइन की पालना करते हुए धार्मिक आयोजन करने के निर्देश दिए।
परिसर में श्रीमान आईजी साहब, एसपी साहब व राज्य सरकार से जो गाइडलाइन मिली है, जो आगामी दिनों में हनुमान जयंती, रामनवमी, महावीर जयंती जो पर्व आ रहे हैं, उन पर्वों पर सभी समाज के लोगों को सीएलजी की मीटिंग में आमंत्रित किया है। वे भाईचारा सौहार्दपूर्ण वे।
ब्यावर शहर में कानून और शांति व्यवस्था के मद्देनजर पुलिस ने फ्लैग मार्च निकाला। इस दौरान पुलिस अधीक्षक सुमित मेहरड़ा और सिटी थाना अधिकारी संजय शर्मा के नेतृत्व में पुलिस जवानों का फ्लैग मार्च सिटी थाना परिसर से शुरू हुआ। वहीं फ्लैग मार्च के दौरान सिटी सहित सर्किल और लाइन के जवानों सहित आरएसी के जवान मौजूद रहे। बुलेटिन में फिलहाल इतना ही। आप देखते रहिए Tpv News. नमस्कार।